सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्लोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरुजी चले शुरू करते हैं दोस्तों आप सभी ने फेस्बुक पे वाटसेप पे तरह तरह की वो इमेजिस को ज़रूर फारवर्ड किया होगा या देखा होगा जहां पर लिखा होता है कि वो जो एक बेल है उसकी कीमत है एक आईफोन के पराबर जो कंप्लीट सेट है उसकी कीमत है करी 25 लाग रुपे त यह हम इसके बारे में बात करते हैं दोस्तों यहाँ पे आप सभी जानते हैं कि पहले के जो आपके कंप्लीट विकेट्स थे जहाँ पे स्टंप्स और बेल्स दोनों बने होते लखडी से वहाँ पे एकुरेट फैसले दे पाना बहुत ही मुश्किल था बिकॉस दोस्तों ज जानते हैं कि action replay में भी दोस्तों आप चाहिक इतना भी zoom कर लें accurately यह बता पाना कि बेल हवा में थी या नहीं थी क्या पता वो एक mm हवा में थी या दो mm हवा में थी आपको नहीं मालूम है यह दोस्तों 3rd empire के लिए बहुत भी मुश्किल होता है और ऐसे में बहुत बार गल के द्वारा जो भी एक Australian company है अब यहां पे दुस्तों यह जो complete wickets का system है यहां पे आप खुद सोचके देखो तो ऐसा कुछ एकदम कमाल rocket sensor लगा नहीं है कि एक set की कीमत अगर मैं आपसे बात करो तो 25 लाग रुपे निकल के आएगी यहां पे exactly कुछ clear नहीं है कि system system काम कैसे करता है लेकिन दो theory जिनों सामने आती है तो पहली theory यह कहती है कि जो आपकी दोनों bails हैं उनके दोनों edges दोस्तों लगे होते है read switches अब देखिए जो read दोस्तों switch है यह काम कैसे करता है यहां पे आप magnet के through इसको on या फिर off करते हैं दोस्तों standard position में होगा क्या कि जब bails इसके उपर रखे है आपके stump के उपर तो नीचे stump में लगे हैं आपके magnets जो switch है वो off है जैसे दोस्तों bails उपर हवा में गई वैसे दोस्तों दोनों तरफ की जो switches है वो on होए और जब दोनों on होंगे तभी जो lights है वो जल जाएंगी अगर एक सिर्फ उठाएगा तो light नहीं जलेगी अब दोस्तों ऐसे में जब light जलेगी तो उसके बाद में होगा ये कि साथ का साथ एक wireless signal नीचे भी जाएगा stump में जो stump की lights को भी on करवा देगा और ये सबी जो होता है ये होता है second के 1000 हिस्से में अब यहाँ पर दोस्तों अंदर कुछ एकदम basic circuit लगा है आपको normal battery लगाने की ज़रूत है और जो complete stump है वो बनाया गया है plastic composite से बस इसमें इतना ही सब कुछ science है इसके अलावद उसमें दूसा सिस्टम में वो ये कहता है कि जो आपकी bells है उनके दोनों end पे होते है tactile sensors जिसका मतलब ये है दोस्तों कि जो contact है आपकी bell का और stump का वो वो जो sensor है उसके उपर monitor करता है वो बात तो सही है तो यहाँ पर साइन से वो कुछ इतनी है कि जो research इसके लिए की गई उसकी cost ज्यादा थी जो development किया गया उसकी cost ज्यादा थी प्रस cricket दूसना आप सभी जानते है कि जो cricket का game है उसमें completely बहुत पैसा भी है इसके अलावा क्योंकि system की demand इतनी नहीं है मतलब ऐसा नहीं है कि दिन की हजारों हजारों जो आपकी लाखों है वो wickets बिक रहे हैं आपके हजारों systems हजारों बेल्स आपकी बिक रही है यहाँ पर जो demand है वो बहुत ही limited है तो ऐसे दूसरों cost है उसको बढ़ाया गया है और यह सिर्फ एक hype करने के लिए जो आप सुनते हैं समझते हैं कि हाँ 40,000 डॉलर का एक complete set है सिर्फ इतना ही है ऐसा नहीं है कि इसके अंदर जो science लगी है उसकी इतनी कीमत है अगर आप खुद चाहें अगर आप एक student है अगर आपको थोड़ा बहुत interest है से projects में तो आप खुद के लिए भी अपने घर में बढ़ेगी आराम से कुछ एकदम basic electronic components को कामा लेने के बाद में बना सकते हैं जै हिंद वन्दे मातरम